नमस्कार आप देख रहे हैं डीबी लाइब नज़र डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर अगिलेश यादव ने रथियात्रा के साथ किया चुनावी अभियान का आगाज मुलायम सिंग यादव ने रथियात्रा को दिखाई हरी छंडी अगिलेश ने कहा यूपी में फिर दोहराएंगे तिहाज रथियात्रा से पहले मंच पर एक साथ नज़र आया मुलायम परिवार पूर्वस्यानिक रामकिशन ग्रेवाल का अरियाना के बिवानी में अंतिम संसकार आज राउल गांधी के जिवाल समेट कई दलो के नेता भी पहुँची दिल्ली में भी मोधी सरकार को घेरने की तैयारी जंतर मंतर से इंडिया गेट तक कॉंग्रेस करेगी पैदल मार्ज पूर्वस्यानिक रामकिशन की मौत पर सरकार की सफाई रक्षा मंतरी मनुहर परिकर ने कहा रामकिशन की तरफ से नहीं मिली कोई चिठ्थी, बैंक की गलती से मिल रही थी कम पैंशन बीज़िपी हेड़क्वार्टर में आज दिवाली मिलन समाहरो, प्रधानमंतरी नरेंद्र मोधी के साथ बीज़िपी अध्यक्षा मिच शाहा भी रहेंगे महजूर जासुसी रैकेट के खुलासे के बाद पाकिस्तान ने वापस बुलाए अपने छे अधिकारी, इन अधिकारियों पर जासुसी करने का आरोग मीडिया रिपोर्ट्स के मुदाविक अब पाकिस्तान भारत के दो अधिकारियों पर लगा सकता है रौ के लिए काम करने का आरूप दिली NCR में धुन्द की चादर, धुन्द बढ़ने से विजिबिलिटी हुई कम, धुन्द के चलते कई जगों पर हुए हाथ से और इशियाई चैंपियन्स टॉफी में भारतिय महिला टीम का शानदार प्रदर्शनजारी मलेशिया को दो शुन्ने से हराया, अब 4 नवंबर को चीन से होगा अगला मुकाबला तो यदि इस वक्त की बड़ी खबरे देखते रहे हैं डी भी लाइफ क्योंकि यहां है खबरे लगातार